Hello students, so increasing decreasing function chapter number 6 में application of derivatives में आगे बढ़ते हैं इससे पहले increasing decreasing functions exercise 6.2 का जो की introduction चल लाता है दो वीडियोज आ चुके हैं और increasing decreasing functions को monotonic functions के नाम से भी जाना जाता है ऐसे functions जो किसी open interval A to B में या तो increasing हो या तो decreasing हो ऐसे functions को हम क्या बोलते हैं monotonic function भी बोलते हैं अच्छा जो बच्चे यहां नए पहुंचे वह जाएं डिस्क्रिप्शन में link दिया हुआ है वहाँ क्लिक करेए part 1 से चीज़ें आपको मिल जाएंगे इसके अलावा आप comment section भी चेक कर सकते हैं ठीक है chapter का link मैंने comment section में comment करके pin कर दिया है तो वहां से भी आपको मिल जाएगा ठीक है और जो बच्चे शुरू से करते होए आ रहे हैं वह important information सुनें बच्चों देखो इस वीडियो में हम discuss करेंगे एक्जामपल नंबर 12 NCRT का और एक्जामपल नंबर 13 ठीक है तो एक्जामपल नंबर 12 और एक्जामपल नंबर 13 ठीक है दो टाइप के स्टुडेंट होंगे एक क्या करेंगे रट लेंगे और उमीद करेंगे सो questions कराएंगे उसमें हम आपको दिखाएंगे कैसे NCRT के base पर उन्होंने बना बना कर question पूछे हुए ठीक है और NCRT में हर एक question जो होता है बच्चों लगबग लगवा आपको कोई topic सिखा के जाता है तो यह जो एक्जामपल नबर 12 और 13 है यहाँ पर बहुत कुछ है discuss करने को हाला कि यह दो पेस में खतम हो गया आपकी book में यहाँ पर बहुत कुछ है discuss करने को और हम discuss करेंगे जिससे मजबूती है हमारे concept में और कोई नया question आए तो हमारा बन जाए तो रटिये मत बच्चों समझ के कर यह चीज़ों को ठीक है तो आईए सबनना स्टार्ट करते हैं एक्जांपल नमबर 12 में हमसे question पूछा है कि find the intervals in which the function given by f of x is equals to sin 3x where x belongs to the closed interval 0 to pi by 2 is increasing decreasing मतलब यह आपको एक interval दिया हुआ है ठीक है x की value belong कर दी कहां 0 से 5 by 2 और close interval ही तो आपको ऐसे intervals बताने हैं जिस interval में यह function कैसा हो increasing हो decreasing हो सुनों बच्चो increasing और decreasing तो मैं बाद में बताऊंगा theorem no.1 की help से आशा करते हैं आपने पहले का वीडियो देखा होगा कॉपी में नोट किया होगा ठीक है बड़ उससे पहले मैं आपको इसको strictly increasing करके दिखाऊंगा कॉंसेंटर में and strictly decreasing करके दिखाऊंगा ठीक है पहले आप strictly decreasing के नाम से भी पूछा जा सकता है अगर आप SI, SI और SD कर दोगे तो बस हमको यह चेक करना होगा कि function endpoint पे continuous है कि नहीं अगर वो इसको करना कैसे शूलू करेंगे उससे पहले मैं आपको बता दूँ यह कॉस्ट रिटा का ग्राफ बना हुआ है यह साइंट रिटा का यह दो ग्राफ तो आपको आने ही चाहिए जिन बच्छों ने इलेवन में नहीं पड़ा है प्लीज इसको आप complete कर ले बच्छों मतलब इसको सीख लिजए आप को इतना महान ग्राफ नहीं है कि नहीं है समझ में आपको अब देखो सॉलूशन में क्या रूने सुटेंट्स सबसे पहले हम फॉस्ट डेरिवेटिव टेस्ट का यूस करेंगे तो हमने क्या किया इसको डिफ्रेंटिट कर दिया तो ध्यान से चेक क पूरीकल पोईन्स यादब को हम खुली कि अलुकर क्रिंग आपके थ्रवीटी के स summon x verdicts को सिंफांगी सब्सक्राइबूआ लगेया था और यहीं को हमने मुझेटल ओंनि युशं में कर लिया ओके अव फॉर्ट पूइंटर ह मेंacks दो क्रिलन कर लिया एक्स को जीरो के पुल रख देंगे है तो यह जो आया एक्स इसको हम जीरो एक्वल रखेंगे तो 3 in 2 कॉस अफ 2x is इक्वल टुव्ट इन हहां भी ध्यां से सुनिये यहां पर आपके पास दो फंक्शन से रीटे कॉंसें फंक्शन है और सबस्क्राइब को पता है तो सिंस थ्री एक्स मस्ट बीक्वल टू जीरो या फिर हम बोल सकते हैं दिस इंपलाई स्वाट कि कॉस्ट्री एक्स इपलस तो जीरो हाँ अब सुनो अब ले चलते हैं आपको क्लास 11 ते एक अगर कॉस्ट ठीटा अगर आपको निया दो तो मैं बता दूं की कॉस्ट एटा अगर आपका बच्छो भी रहता है तो थी टा क्या होना चाहिए थीटा होना चाहिए आपका ट्याइफ बिलॉंग करना चीजिए किसको और मेज़डिपल ओफ भी टू को और मु यहां पर आपका थीटा की जगा है थीटा को क्या क्या होना पड़ेगा यहां से आप पहले थीटा निकाल नीचे तो पता चल जाएगा कि यह होगा देखो एक साइख यह जो दो यह जो चलो यह बताँ घ्रीग सकता है चलो हम निकाल के देख्तें ऑन के वैल यह रखो तो 3X की वैलू क्या जाएगी बताओ एंगी वैलू क्या रखो चलो एंगी वैलू वन रखो ठीक है तो 3X इस इक्वल्स टू क्या जाएगा टू इंटू बन अब ढूंद यह था टू जाएगा यह था जालते हैं अभी उसका कारण आपको बता रहा हूं अब ध्याँ से रहा हूं अब ध्यान से च्क करो थी से इधर डिवाइड लगा तो आपको एक्स पता चल जाएगा तो यहां से एक्स के आ जाएगा आपका ट्री पाइबई टू और यह त्री नीचे चलाएगा तो इस ठीक को यह कैंसल कर देगा खिया यहां पर क्या पाइब टू ठीक है बास समझ महीं और यहां से अगर आप X निकालो गे तो आजाएगा फाइफ पाइब भाइब शिक्साएग यह वाला वैलू हम नहीं कंसीडर करेंगे पूछो क्यों भाई आप को कोशन भी तो ध्यान से चेक कर लो ना आपका कोशन क्या है कि एक्स बिलॉंग करना चाहिए क्लोज इंटरवल जीरो टू पाई बाई बाई टू के बीच में आपको बात करनी है जीरो और पाई बाई बाई टू के बीच में आपको बात करनी इंक्लूडिंग जीरो एन पाई बाई बाई टू अब समझो जरा कि अगर मैं एक्स कितना आ जाता है अब देखते हैं क्या पाई बाई बाई टू के इंटरवल के बीच में कहीं पर आता है यहां पर प्लॉट हो गया अब क्या आप पाई बाई टू ले सकते हो हां ले सकते हो लिया तो हुआ है क्यों क्योंकि एक्स की वैलू पाई बाई टू हो सकती है क्लोज इंटरवल है ठीक है तो पाई बाई बाई इंक्लूट करना है अब क्या आप 556 ले सकते हो ठीक है तो यह चीज़ हमको देखनी पड़ेगी चलिए अब 556 का मतलब समझ ले इसको अगर हम 180 अपॉन पाई से मल्टिप्लाइ करने पाई से पाई कैंसल 6 3 जा और यह 0 तो यह कितना आज़ेगा फाई त्रीज़ फिफ्टीं यह देड़ फो देड़ सो हो गया 150 डिग्री लेकिन आपको जीरो से लेके पाई बात करनी थी ठीक है तो इसको भी हम नहीं ल पाई जाएगा ना तो छोड़ तो इस तरीके से हमने एक्स की बेलू निकाली टेक लूट क्या पॉसबल हो सकती थी यह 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 ठीक है इन दोनों से तो मतलब नहीं यह तो दिया हुआ यह थैक्स का वैलू हमें एक क्रिटिकल पॉइंट इन दोनों के बीच में चाहिए था जो कि इसको disjoint interval में break कर दें ठीक है तो अब आपके पास क्या आ गया है इतना note कर ली जा कर ली जा तो यहां से जब आपने f dash of x is equals to 0 रखा तो आपके पास एक point आ गया बड़ा special point आया 5 by 6 और हम अपनी copy में लिखेंगे क्या कि this x is equals to 5 by 6 divides divides the divides the interval divides the given interval divides the given interval given interval क्या था close interval 0 से 5 by 2 into into to disjoint disjoint मतला जसमें कुछ भी कमन नहां into to disjoint intervals into to disjoint intervals कौन से दो डिस्वाइन इंटर्वेल मिले आपको including 0 to 5 by 6 और 5 by 6 पे अभी मैंने open किया है ठीक है and open 5 by 6 to 5 by 2 क्योंकि मैंने यहां कौन से शब्द का यूज किया बताइए मैंने या शब्द का यूज किया है इस लिए हम z ये घुद बगया क्लोष कर सकते हैं क्योंकि 0 क्लोष अगर ने कर दिया हमने कैशन में मिदिया था हम ने क्लोस कर दिया हमने plus six qo isline नहीं विकास पाई बाइब टू कोश्यन में इंक्लूड़िट था ठीक है चलो अब मुझे आप बताओ तो इंटर्वेल तो आपको मिल गए ठीक यह रहा है एक इंटर्वेल और एक रहा है इस इंटर्वेल में जिलो इंटर्वेल में पाई बात करते हैं सुडें सबसे पहले किसकी सबसे पहले हम इस्ट्रिक्ली इंक्रीजिंग की बात करते हैं किसकी इस्ट्रिक्ली इंक्रीजिंग ये कौन से इंटर्वेल में हैं तो याद होगा आपको इस्ट्रिक्ली शब्द लगाए प्लीज धिहान दें तो इस्ट्रिक्ली इंक्रीजिंग के लिए आपकी जो कंडि देखो आपका f- of x क्या आया है यह है आपका 3-3 थी तो हमेशा पॉजटीव है आगे यह जो लिखा है थी यह तो हमेशा पॉजटीव है इसकी टेंशन नहीं अब f-x हमारा पॉजटीव होगा कि नेगटिव होगा यह किस पर डिपेंड करेगा यह डिपेंड करेगा चुछ अगर किसी इंटर्वेल में निगेटिव हो गया तो यहां पर आ जाई यह वापस कोडरेंट सिस्टम में अपने यहां होता है 0 रेडियन यह होता है पाई-बाई-टू और यह होता है पाई-पाई-टू और यहां क्या होता आपका 3-5-2 वापस यहां पहुत जाओगे तो अजला फोग जाएगा 2 वाई चेहां चलो अभी एक पई-बाई-टू क्लोफ्वाइस चलो उकितल पॉसरेटिव लेना है अब हैं यह जीडू से लेके पई-बाई-बाई-टू आस आपना एर एडओ-पाई-बॉस तो पॉज़िटिव और व्लॉक यह कंडिशन ने सब्लीन ग्रीजिंग की तो हम लिखेंगे कि सिंस कॉस्ट्री एक्स इस ग्रेटर देन जीरो कॉस्ट एक्स ग्रेटर देन जीरो फॉर ओल एक्स बिलॉंग्स टू अब देखिए एक चीज़ और इसमें बड़ी मज़ेदार है ये तो वैलू जो आपने निकाली थी तो ये जो वैलू आपने निकाली थी मलब ये जो इंटर्वल निकाला था ये एक्स वाला इंटर्वल था और यहां पर कॉस्ट के साथ क्या रहे थी एक्स तो यहां फिर से जिरो से 526 इस बात को आप कैसे लिख सकते हो इसको मैं से लिख सकते हैं ध्यांस चेक करिए कि एक्स बेटर देन इकोल टू जीरो भाई एक्स की बड़ी बड़ी बटलेस दिन वाट यवाई जिक्स आपको पॉस्त प्री एक्स का साइन पॉसरी निगिटिए चेक अनिक लि को तो ट्री से सिक्स कटेगा तो यहां के आ जाएगा पाई भाई टू याने के आपका जो एंगल है 3x वो कहां से कहां लाई कर रहा है यहां पर मेरे से गलती होगे मैंने एक्स सपे कमेंट कर दिया मुझे कैस पर करना चाहिए था थ्री एक्स पे क्युक्कि मुझे कॉस् करना है ठीक है तो 3x कहां से कहां आ रहे है जीरो से पाइब टू के बीच में ठीक है तो यह है आपका जीरो और यह है आपका पाइब टू तो आपका का 3x belongs to what? इस इंटरवल फस्ट फस्ट को यह फर्स्ट कॉर्णिन में आ रहे है तो कॉस का बेलो कैसा होगा पॉस्ट तो इस चीज को हम एक्जाम एंक इसे लिखेंगे हम लिखेंगे की कॉस 3x is greater than 0 is greater than what? 0 for all 3x belongs to this interval यह इंटरवल कौन सा है? 0 से पाइब बाइब 2, ओके? ठीक है तो अगर कॉस्ट 3x पॉजिटिव है जब 3x इसको बिलॉंग करता है जीरो से पाइब टू और जीरो क्लोज तो मेरी बात ध्यान से सुनना बच्छों इसी बात को क्या मैं ऐसे इंग सकता हूं एक्स बिलॉंग्स टू क्योंकि देखो ये रिजल्ट कैसे आया था आपका 3x का इंटरवल कैसे आया था एक्स की हेल्फ से तो क्या तुम एक्स पर फिर से कमल नहीं कर सकता हूं कि भही या एक्स ऐसा था कैसा था क्लोज इंटरवल जीरो से पाइब भाई 6 था अब समझ में याने कि जब मेरा एक्स कहां से कहां बिलॉंग करेगा जीरो से पाइब भाई 6 याने कि जीरो को इंक्लूड करके और पाइब भाई 6 को अभी आपन किया है तो इस इंटरवल में आपका ध्यान से चेक करिए एफ डैश ओफ एक्स कैसा हो जाएगा पॉजिटिव क्यों अगर कोस्ती स् थी से होगा ऑद इस थी स्थाक्या उपका फ भी आएक्स यहिसे एंटर्वल में फटाष ऑफ एक्स कैसा आगया ग्रेटर देल 0 आ गया बात समझत में याने कि यह जो function है यह strictly increasing है हम आंसर कर रहा हूं यह strictly increasing है पॉन से इंटरवल में इस ट्रिक्ली increasing है यह इंटर वेल close interval 0 से 5 by 6 में और 5 by 6 पे open ठीक है और 0 पर क्या है यह close है ठीक है आप समझे जरा मेरी बात समझे क्या बहुत बढ़िया मैं आपको कॉमेंट टेक करने माला हूं पहले इतना आप नोट कर लो इतना आप नोट कर लो कर लिया चलो देखो जिरा बास समझी का बच्चों देखिए बच्चे मेरे को क्या पूस्ते हैं कि सर आपने हाँ कि गंटिया कभी-कभी तो हम देखते हैं इस टोप्रिंग करीजिग ऐसे दिया रहते है किसी किसी किताब में यहां पर भी ओपन रहता है यहां पर अंतर रह तोपन साही दिया होता अलग-लग किताबों में उल्टा सीधा भी छपा हुआ है देखा मैंने लग लग किताबों में गलस छपा हुआ है आपको बिल्कुल सही जानकारी लेनी है ध्यान दें प्रीस देखिए एक बात बताइए कि इस ट्रुक्ली इंक्रीजिंग की कंडिशन क्या होती थी कि एव डैश ऑफ एक अगर मैं एक्स वेलो 20 लू लू भाइग ग्री है नो एक सब्सक्री यह गोटेओ नो टो ट्रीएक्स कितना हो जाएगा त्रीएक्स कितना हो जाएगा तो एक दो अगर जय को हो जाएगा तो धिम्हान से लाट चैक करो तो तो कास्ट एक्स किटना हो जाएगा तो जिए जो गए तो इस लिए है और यद्ट में 3 से से करो घी तो 3 तो बात समझ में आई कि X is equals to zero पे भी तो X is equals to यही तो क्या है तो यही तो क्या है तो यह कितना आया है एक सब्सक्राइब कर लिया है अब पाई भाई 6 को मैंने क्यों नहीं इंक्लूट किया तो देखो जरा अगर मैं X की वैलू पाई भाई 6 लू तो मेरा 3X के आओ जाएगा अगर नहीं एक सुम्हारा कितना है तो यह यह एंगल कितना हो गया पाई भाई वाइड़ टू गया जिङ यह क्या हो गया जहां से चिक करो f-of x तो greater than 0 थोड़ी ना होगा यह तो equal to 0 हो गया समझ महीं बात तो इसलिए हमने x is equals to pi by 6 को नहीं लिया है क्योंकि x is equals to pi by 6 पे 3x मेरा pi by 2 हो जाता है और f-of x 0 के equal हो जाता है लेकिन strictly increasing की condition क्या थी कि f-of x greater than 0 होना चाहिए एकवल टू नहीं लगता था एकवल टू नहीं लगता था इस्ट्रिक लिंक्रीजिंग में यादे आपको इंक्रीजिंग का आंसर दूंगा ना तो यहां यहां पर तो इसकी वैलू क्या है पॉसिटिव ए जी रोपर तो एफ डैश ओफ इंक्रीजिंग कंडिशन नहीं आपको गए जी रहे तो पाइब सिखेजिर ओर था तो इंक्रीजिंग तो होगा आपका कॉंसे इंटरवल में में यह भी क्लोज होगा और बहुत क्लोज करें जरसे भी तो यह इंक्रीजिंग वला इंटर्वल है और अभी स्ट्राइब नमबर वन से भी कॉमेंट करेंगे तो अभी तो आप फील कर चुके तो आनसर आही गया तो यह लिख लेते ठीक है इंक्रीजिंग आपका जो इंटरवेल आ गया है वो प्लोज इंटरवेल जीरो से प्लाइब जिक्स लोज लेकिन इस्ट्रिक्ली इ है की स्टिक टिकरेजिंग के कंडिशन के आ होती थी इस टुक ली लिख लिख रिघी कंडिशन जी वो क्या होती थी स्ट एट quieres in की logically कंडिशन थी क ciąश एव टैश pena कि अैसी वैल वैनी है कि affirmation से जीरो झेक अब आप यह वाले बने चेक कर एई और यह वाले इंटर में यहां पर ओपन प्रोट इसलिए कर रहे हैं तो अब इसका क्या मतलब है इसका मतलब है इसका मतलब है कि हां इक लगे को होगा कि लिए दो नहीं है चलो बहुत बढ़ी हा अब आपको किसका साइं चेक करना है एव दैश ऑफ एक्सका एब डैसोफ एकस पर डिकर्णा स्थी इक्सष्प और यहां करोगे तो यह जएगा थी एक्सट एस लेजन अर यहां करोगे तो यह हो जागा 352 ठीक है चलो बहुत बढ़िया अब आप चले जो अपने कॉर्णेंट सिस्टम में जो कॉस का एंगल है 3x वो कहां से कहां आ रहा है जाय है, जो कोज़ेंट 0 हाइन रहा है, अब भी-चरव होता है, क्यों भई यहां पर भी-कॉस किया होता है नेगटिव होता है समझते कजया मतलब कि अगर 3x अस इntररवा. ये सो ऊह मीं है तो जो कॉस 3x होगा, यृ अगर कॉस्ट एक नेगेटिव ए तो यह अगर किसी नेगेटिव नंबर में आप 3 से मल्टिप्लाइए कर दो तो नेगेटिव भी तो होगा तो दिस इंपलाइज वर्ट कि 3 कॉस्ट त्री एकस इस लेज देन जीरो और 3 को इस है किया यह अपका क्या एफ डाश ओ एकस यह तो है तो एकस लेज देन जीरो आ गया इस इंट्रीव में बाश शमझ मैं ही कि नहीं है, अठ्वा बहुत बढ़िया, अप सुनो, अप सुनो, अप सुनो, आपको आनसर किसके फॉर्म में देना है, X के फॉर्म में, ठीक है, अप सुनो, हम ये चेक करेंगे कि हमको पाई बढ़िया है, कि हम इन पॉइंट पे ओपन ईंटरवल लगाएं, कि इसके लिए हमको चेक करना पड़ेगा, कैसे चेक करना पड़ेगा, अगर हम, X is equal to क्या ले ले ले, पाई बाई बाई ले लेते हैं, तो मैल्टि प्लाइंग बाई थी बोट साइट, तो 3X क्या हो ज होता है तो यह यह पूरा लगता था था इस टोडी ने वह तो डिकरीजिंग में वह तो डिकरीजिंग में लगता था ठीक है डिकरीजिंग क्या होती थी अभण और एकुल टो इसलिए जब मैं आंसर दूँगा कि स्ट्रिक्ली डिक्रीजिंग कॉंसे इंटरवल में तो मैं पाइवाई 6 पे पहले ओपन करूंगा ठीक अब पाइवाई 6 से लेके पाइवाई 2 के बीच में हमेशा नेगडिव होगा वह तो मैं आपको दिखा दिया को कि 3x अगर एक्स इस इंटरवल में लाई करता है तो 3x इस इंटरवल में और यहां से यहां को समिशा नेगडिग होता है अब हमको प्रॉब्लम कहां पर है हमको प्रॉब्लम है एंड पॉइंट पाइवाई 2 पे तो वहां पे हमको चेक करना है तो x is equal to अगर मैं पाइवाई 2 ल इसका मतलब क्या है कि 3x is equal to pi by 2 पे जो आपका कॉस x है और सुरी कॉस x कह रहा हूं कॉस्ट 3x से वो तो 0 हो गया और धिहां से चेक करो अगर कॉस्ट 3x 0 हो गया 3 into 0 0 आ जागा ने कि f dash of x 0 आ गया क्या गया एफ डैश of x is equals to क्या गया 0 और तो आना क्या चाहिए था आना क्य इसलिए हमने क्या किया हमने यह वाला इंटर्वेल भी आंसर देते टाइम नहीं लिया याने कि हम पाई-बाई-टू पे भी ओपन कर देंगे और आप अपनी NCRT में देखिए उन्होंने कुछ और नियू कहिं गलत सब छपा हुआ है ठीक है मैं देखा नियू में थोड़ा गलत था ओल्ड में सही था तो इस टिकली डिक्रीजिंग जो था वो ओपन इंटर्वेल था पाई-बाई-बाई-बाई-टू पे यह ओपन था ठीक है और डी शर्मा में तो बहुत कन्फ्यूस किया और तो पता नहीं कैसा आंसर किया कभी समझ भी नहीं आता कि स्टिकली ड प्रोकस करिये तो यह तो आगया अनसर अब ध्यान से चिक करिये कि अगर हम बोलते कि भी या सिर्फ डिक्रीजिंग के बारे में बात बताओ तो तो तुम कहते क्या तो कहते क्यों कि पाई-वाई-6 पे क्या हो गया फट अश ओफ जी दो और पाई-बाई-टू पाई- इसका मतलब डिख रीजिंग वाला जो इंटर्वल होता तो हम इसको भी क्लोस कर देते और इसको भी क्लोस कर देते ठेके तो जो डिक्रीजिंग का आफ एगा आपका वो क्या आएगा लोज इंटर वैंट रेल पाई-बाई-भाई-टू यह आपकी बुक्में नीचे नोट लगा कर लिखा हुआ है आप देख रीजिए जिए जब आपको कुश्चिन फिनिश होता है ठीक इस ट्रिकली इंक्रीजिंग इंटर्वल जियुक्ष्च्ट क्यों क्यों क्योंकि पाइब पॉइंट और इस एंड पॉइंट जब एक्स की वैलू पाई भाई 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 दो गी तो तो इसलिए यहां पर डिक्रीजिंग हो गया अब आपके एक्जाम में आपकी बुक में कैसे आंसर करता है ऑन्सरा सब कुछ आ गया वह इस तरीके से अंसर करता है ध्यां सब करीए ध्यां सब करेए देखिए दिखे हमने आपको बताया था कि कोई फंक्शन कोई फंक्शन ये रहा आपका फंक्शन अब आप 3X पे गार करें रहां थीक कोई फंक्शन अगर कॉंटीनुस हो दिए गए इंटर में इंटर विलमी तो आपको यह चेक करना है और एंडपोइंट में पर कॉंटीनुस है तो यही जो स्ट्रिक्रीजिंग वाला इंटर्वेल उता हम खर देंगे तो यह इंटर्वेल सब्सक्राइब तो आओ जरा साइन थीटा विए नहां पर तीटा कितना है ठीटा कितना है तो ग्राफ तो वैसे ही बनेगा क्या हो गया तो यह साइन थीटा का ग्राफ देखो यह ऐसे आया ठीक अभी अधिया यह एसे है ठीक है अब दियांते चेकरों कि जांसे चेक करना पहले बात करते हैं किसकी increasing ठीक पाई भाई शिक्स पे पाई वाई 6 पे अगर मैं एक स्की वैलू कितनी लों पाई वाई 6 ले लों तो 3-20 किटना हो करने के लिए फंक्षन का डरिवेट आप नहीं चेक करिंए हम बस यह चेक करेंगे एंड पॉइंट पे फॉंक्शन कॉंटिनियों सेकिन एकॉर्टिन टूर्म नुम्बर वन कला आपको बताया था मैं ठीक तो थ्रीक्स तो क्या हो जागा थ्रीपाई भाई भाई थ्रीपाई तो जाएगा ठीक सुनों 3x5x2 हो गया तो साइन 3x को जाके आप ग्राफ में देख लो साइन 3x देखने लिए मतलब है अले साइन 3x देखने का मतलब है ठीक से वैलो कितनी साइन 5x2 को देख लो क्या कॉंटिनू तो पे ग्राफ हाँ जड़ा देखते हैं ताइन पे और पा यानिकी जब आपने एकसे इक्से प्रेट टू पाई गाई शूब आगया और साइन 5x2 यानिक जब 3x5x2 इंट ग्राफ करा होता है इसका मतलब एकसे जो को इंक्लूट किया जा सकता है तो यहां पर हमने इसको इंक्लूट कर लिया इंक्रीजिंग बास्समझ में और आप क जो तो एकसे सब्सक्राइब यहां पर क्या हो जाएगा जिडिए अब आप देश आप एकसे पोई जिस प्रेंट पर हो जाता था वो चंडिशन इंक्रीजिंग में इंक्रीड करी आती थी क्योंकि इंक्रीजिंग कि कंडिशन एप डाश्य ओफ एकस जेटर देन और एकोल पर देखा कि अगर हम एकसे पाइब टू तो कॉंटिनुवस होता है फिर सब्सक्राइब कि जब आप इस्टिक्रीजिंग की हैं से डिक्रीजिंग पर कॉमेंट करेंगे तो यह जो जाएगा तो जहां से चेक करो यह जो गया वही सारे कारण है जो हमने आपको आपको आपक यह जो हमारा फंक्शन था एंड पॉइंट पर इस लिए क्या कि डिक्रीजिंग का दबाब देते टाइम हम यह जो एक्से कुस्ट पाई बाइड टू लेकर हमने थी इस पर कमेंट किया था तो यह जो पाई बैट हो जाएगा आप प्लीर ली देख लिजे जब थी इक्स पाईभाई है तो एक तेगेंगें डॉकर करें तो यह तेगेंट एक से के पैललल आत इस तरीके से आपको एक्जाम में ध्यान रखना है कि SI और SD पूछा है आप से या केवल इंक्रीजिंग पूछा है अगर केवल इंक्रीजिंग भी पूछा हो तो आपको SI DIA अपने मन में पहले निकालना है और फिर चेक करना है कि end point पर function इंक्रीजिंग है कि sorry end point पर function continuous है कि अगर वो इंक्रीजिंग होगा तो इंडरल को हम close कर देंगे और बोल देंगे इंक्रीजिंग है और डिक्रीजिंग इससे साब से ठीक है तो आशाह करते हैं आपको समय में होगा इसको आप कर ली जाए तो श्रेंस लेते एंग्जांपल नुबर 13 के रफाइंट इंटर्वेल्स इंट्विच इद फॉंक्शन फ एक्स तो साइन एक्स प्लस कॉस एक्स जो दिया हुआ है वो क्लोस इंटर्वेल जीरो टू पाई दिया हुआ है ठीक है यानिक अगर हम नंबर लाइन सब्सक्राइब बनाएं ठीक है ध्यान दिजिएका यामने आंसर पहले लिख रहता है उसका कारणा है बाद में आपको लिखना टू टाइम लगता है न फिर आपको तरिके स्टेवर में मैं सम्झारम सब तो जीरो और टू पाई के बीच में आता है एक्स और जीरो इंटर्वेल में ब्रेक हो जाए और अलग अलग इंटर्वेल में हम जाके चेक करने कभी फंक्शन एसाई यह कभी एस डी चलो बहुत बढ़ी है अब करेंगे क्या पहले हम इसमें क्रिटिकल पॉइंट करेंगे कैसे फाइंड करेंगे आचा इससे पहले इस को कर रहें से एक बात बताना जाता हूं बच्छों पता है क्लास 11 में हमने क्या पड़ाता पतलगा यहीं नहीं आता हो दबता हो चुका कामस में हमने बढ़ाता 10x is equals to 10y हो जाए ठीक है तो X की क्या क्या वालू हो सब्सक्ति इसको कैसे सॉल्फ करते थे एक्स बेलोंस तो वाट सब्सक्राइब करते हैं तो यह हमारा फॉंक्षन है सबसे पहले इसको डिफिंट करते हैं तो यहीं कोशन बोर्ड गुमा कर आ गया था वो फंक्षन चेंज कर देंगे साइन एक्स माइस कोश्च कर देंगे या कोश्च कर देंगे तुसका जो नेक्स वीडियो आएगा उसके हम आपको बोर्ड एक्सामिनेशन वाले कोशन कराएंगे ठीक है सीधे एक्ससाइक 6.2 पर मत जंप कर जाना ठीक है जिनको गॉन्फि ए ट्रिफिकल पॉइंट्य ऑफ एपशन को किसके एक यapon रखेंगे पताई जीरो के इसको रखू затो यहां अगर आप जाएगा तो cause X is equals to sign X to the positive हो जाएगा नौ डिवाइडिंग भाई cause X both say cause 6 left में cause X say right में यह कट जाएगा यहाँ बना जाएगा ठीक है तो wanna is equals to sign upon cost 10X इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्या 10X is equals to one भी लिख सकते हैं one क्या होता है 10 5 by 4 10 4 सब को अगे लोगा पता है वन होता है ठीक है तो वन की जगा हम निया रिखा है टैन एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब टुक्राइब टांग्स क्या होती विद्थ होना चाहिए आपका इन पाई बिद देगे दम यह सकती येंग और आपका यह यहां पाई-पाई-फॉर तो प्लस भीफिवाई-फोर अब यह जैस में की बलोवाँ रखना शलू करें ऐसको जो रहो चलो एका बेट लुक्राइब फोल जो एक सिकार कें और सीरो लिए किन्ति को पाई रचा जाएगा और तो पाई प्लस फ्रॉत फाइश फ्रॉइन वाइब मैई ठोन ज्रोब पर फिर और दो पॉइंट अब ऑइद Kenya स्वैंट उक फ्रॉप कोलन की अटीक फिर्पलेश फॉर ना प्लस पाई बाई थो टुपाई गिसे बहार निकल जाएगा इसलिए हम एस इकोल्स टू कंसीडर नहीं करेंगे ऐं की कोई नेकटिव वैल्लो भी आप लेकिए चेक कर सकते हो बच्छोंक पार कर गया है यह नहीं चलेगा याण के आपके पास ग्रिटिकल पॉइंट्स करें आए ठीक है तो आईंगे यह परोट कर लेते हैं तो ये आपको पाइभी 4 यहां कहीं मिलेगा ओपाइभी 4 से बड़ा होता है क्या 5 × 4 तो यहां कहीं मिलेगा तो आपका 0 से लेके 2 πाईवाल इंटरवल फ्री सब डिजॉइंट एंटरेवल में ब्रेक हो है हम अपनी कॉपी में लिखेंगे क्या की एक्स डवूर्णस का निकल complotلة by भॉरठ pay भाल डिये तो क्रिटिकल पॉइंट्स किया का थन्हें निवाइबS दो इंट्रव डिवाइगी इडों मरय इंडर्वेल था प्लोज़ इंट्रव्ल 0 से क्वाइब माज्या किने कि अड्रू लई-0 से टूपई याइकोल लगा हुए ठीक तूपई टूपई टीक टूपई पीए ठीक तो आज जो पॉइंट यह दिवाइद गूट दैंट इन टू एंटू एंट एंटू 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 थी सबीड इंटर्वेल्स फीडिसव इन दिविटलाइस थीसपू दिस दोइं इंटर्वेल्स ठीक कॉन कॉन इंटर्वेल नहीं बताँ जीरो अब तो क्लोस करेगी निए अभी तो कर लो यार क्या जा रहा है कुशन में 0 को क्लोस किया था तो हम भी कर देने जीरो से हां पाई भाई फॉर पे ओपन रखेंगे ठीक और दूसरे इंटर्वेल के इसको अगर पाई भाई फॉर से लेके टूपाई और टूपाई को अभी तो आप क्लोस करो क्योंकि कुशन में किया हुआ था नहां पर ओपन को डाउट है लेकिन जब आप चेक करने लगे एसाई और एस दी तो आपको एंड़ पॉइंट पर भी चेक करना पड़ेगा सबसे पहले हम करते हैं क्या हम चेक करते हैं इस प्रिक इंखरी इंक्रीजिंगी कंडिशन बचों कंडिशन दाइए एफ डैश ओफ एक सब्रीटर देन जिए जी रोता है ठीक चलो बहुत बढ़ी है अब ध्यान से चेक करें क्या किसको चेक करना आपको को सेक्स माइन साइन अग्स को ठी अब यह ओगया आपका थे पाइब के पाइब डुक्स को यहां कहीं तो ये ऐसे करके जाता है ठीक है न अपकर चीछ मआई पर जिरू हो जाता है और एगर मेंघर कम बना भाइंग बढसे तो पाइवाइं टू पे साइन क्या ओता है रवन तो यह साइन ग्राफ है और यह ब्लैक वाला किसका ग्राफ है यह हापका कॉस्ट एक्स अब मुझे बताओ यह आपका जीरो यह रहाँ पाई-बैट टू ठीक है तो तुम्हारा पहला इंटरवल के जीरो से पाई-बैफोर पाई-बैफोर कहा है गाई-जीरो और पाई-बैटू के जस्पीछ में अर अगर आप चलोगे तो कॉस्ट क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है साइन क्या कर रहा है इंक्रीज कर रहा है ठीक है और कॉस्ट क्या कर रहा है डिक्रीस कर रहा है लेकिन आप अगर किसी भी पॉइंट पर वेलू चेक करो बश्म जोड़ा है अक्चल में हमें ना तो साइन हो गया कितना इतना और आपका इसी पॉइंट पर कौस हो गया कितना कि यह इतना बताओ कौन बड़ा बताओ कौन बड़ा और इस पॉइंट आपको time-friends बोड़ा है अगर आप बच्चे बोलने नहीं पोई और Point लो चलो कोई और Point ले लो यहां पर जो भी एंगल होगा इस पाइब फोर के भीच में यह वाले अंगल कोड़ी है यह साइन पर गया बिचारा चोटा साइन की लांग छोटी और इसी पोईन्ट पे यह ग्राफ थैंस का यहांस वाई इस प्रपेंटुकल डल लगास की बहुट इतनी बढ़ी यहां कि जीरो से पइब ड़ॉर के बीच मे देहां से जिख परी एक जीड़ो से पाइब फोर के बीच में हम क्या लिखेंगे कि वेन X is greater than 0 but less than pi by 4 अभी मैंने include नहीं कि अभी मैंने end point ने include किये हैं ठीक है रुक जाओ भी ठीक है इसके बीच में इसके बीच में आपका जो यह होता है यह हमेशा कैसा आगा positive क्यों भी यह क्यों कॉसक्स हमेशा क्या है बड़ा है किस से साइनिक्स से तो इन्दोंनों का difference कॉसक्स की वैवर है हमीशा फॉजटेव और हम आप सिर्च सब्सक्राइब वाय में चल ला है तो कॉसकी बीवैलो पोजटेव है और साहीं की बीवैलो पॉसीट इन की ठोडब ईचूटेव में ने को इतने बड़े नुमस पॉसिट इन इन्स क्वाइब में इतना चोटा as cos x is always greater than sine x for all x belongs to the open interval 0 से पाई बाद बढ़िया और यही क्या है यही क्या आपका यही क्या है अफ दैश ओफ X greater than zero आ गया कॉन से इंटर्वल ने है भी for all x belongs to open इंटर्वल जीरो से भाई भाई फूर बेर अब एंड़ पॉइंट पे चेक करो क्यों क्योंकि भाई हमांसर देने जा रहे किसका स्टिक्ली इंक्रीजिंग का और सकी कंडिशन क्या थी एफ दैश ऑफ एक सब्सक्राइब पॉइंट पॉइंट पे भी तो नहीं इसका इसका मतलब जब हमांसर अभी करने लगे यह वाले इंटर्वल में तो जीरो को इंक्लूट करना पड़ेगा इस प्रिक्ली इंक्रीजिंग के लिए ग्रीखिस करना पड़ेगा क्यों क्योंकि जीरो पर एफ-दैश उफ-फ नगेटर था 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 थैफ-दैश एफ-फस तो फ देटी और एक सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब क्या ने पॉट इसलिया अमने घ्रिटीजिंग कर थे दिए टाइक जिए पॉट किया झरेक्ट सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह हो गया, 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 एक्स बराबर जीरो हो गया, कहां पर, at x is equals to pi by 4, सुण, x is equals to pi by 4, पे f' of x 0 हुआ, greater than 0 थोड़ी ना, positive 0 हो ना, positive होता है, यह ना, negative होता है, तो जो ग्रेटर देन जीरो नहीं हुआ, बाध समन में, इसका मतलब आपको, x is equals to pi by 4 को exclude कर देना है, इसको हम नहीं लेंगे, चेके है, चलो, बाहत बढ़िया, तो strictly increasing, वा अब इतना पहले कॉपी करिए फिर हम चेक करते हैं और यह कहां स्ट्रिक्ली इंक्रीजिंग है ठीक है कर देखो यहां तो हमारी आरत क्या नीची एक्जाम में हम ना लाइन से चेक करें लाइन से का मतलब नेक्स इंटर्वल यह वाला हम यहां चेक करें अभी यहां तो अन्थर लिखा यह बोलें सब्सक्राइब बनाने जरुद निया और यहां पे भी जरुद नीए तो मैं आपको दिखा दिया ठीक है यहां पे आप कोई भी डिटिकल पॉइंट इस इंटर विलमें कोई एक पॉ प्याइब फोर का मतलब क्या होता है यह जाएगा आप इसको डिग्री में चेंज कर लो तो फाइफ पाइब फॉर इंटुए अपॉट इपॉन पाइब आप चेंज करो गे तो यह जागा फॉर फोर फोर जाट शिक्सीन टू फॉर फाइब और फाइब टॉन टॉन पॉन दिग्री टिक तो पैतालिस और दूस्व पच्छिस दिग्री के बीच में कोई एक पॉइंट ले लो तो मैंने चूज किया 90 डिए मतलब क्या एक सब्सक्राइब टू पाइब टू पर हम सको चेक कर लेंगे की पॉस्टिव आ रहा है कि निगडिव आ रहा है तो उसे साब स घ्री आपको ग्राफ दिखा के बस नहीं पर संध्या दिया तो ओपन इंटर्व अगर से घ्री आप चाहते तो वीरो से पाइब फोर गेश्मना को जाते है मैंने आपको ग्राफ दिखा के बस यहां पर समझा दिया तो ओबन इटर्वेल डिस तो अभी तो यह कैसा रहा है डिक्रीजिंग इस्ट्रीट डिक्रीजिंग अल रहा है अब आपको एंड़ पॉइंट पर भी चेक करना है ठेक है तब हमको पता चलिक यहां क्लोस करना है यह कर लिए पटाय पिडियन तो चल्व थैंस एक सदू पाया फोर लेंगे तो हैफ आफ तैश इस पाय भै-फॉर अगर हम निका लेंगे तेव डैच आफ और हो पाय भै-फॉर किता देजंग सब्सक्राइब लिकास कास पाम भाय-फॉर कास फाय फॉर माईश 5 by 4 या दोनों वान रूंड टुमान रोग तु दोनों एट व्हान टू थो मैंसटन में तो जिरा आगया यानि की अधड एक्ट ऑन टेक्स कौस्त टु पई वाई है तो 5 5 4 को चेक करने के लिए हम क्या करते हैं फाइस पाइस पाइस अधूर आपका तो सबस्थ घर तूर्थ स्कूडर नोगाए तुल्ट और आफ्टर स्कूल टू यहां पॉट्ट बाकि सारे तो लेकिन कौन सा बड़ा है ये हमको नहीं पता तो आई निकाली ले तेना गें इस पे वैभाई चिंटे तरे से पाईश पोर लेक सकते हैं ज har盼 लिएअ तो यह निकालना है हमको और डाश ओफ फाईफ पाईवार फोर स्टोड़ने इसका मतलब क्या है कि हम भर लिकालना है क्षेंच qaos 554 and minus sin 554 sign 554 यह हमको निकालना है तिखिए तो आहई हम आपको अलग से निकाल के दिखा देते तो coss कos 554 को का अपकर लिख हो क्या लिखो aspect मैं आप सब्स। आराइफ करूं तो यानिके माइनस कॉस्पाइब लोग निया ना कॉस्पाइब लस्ट इटा मैंस सुटा होता है तो यह होगी आपका कॉस्पाइब बैद फ्रेक्शल में और इस तरी के सॉल्फ यह मैं आसी लगा दिया चलो अब साइन फाइफ पाइब फॉर को आप सॉल्फ करो तो यह क्या हो जाएगा यह जगा साइज पाइब लस पाइब प्रफूर हम इस साइन पाई प्लस थेटा फ़्स थी टावं से कॉर्ण इंगा थर्ड में और साइन का दृट कैसा हो जाएका तो तो आपका मैनस साइन पाई भाई फूर ठीक है तो आप ध्याम चेक करिए इसकी व्लू क्या है इसकी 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 फाइब प्रटमएनस एक मीनेस और लागा व excused Swamgika कि और रोट वी तो प्लिस साइंक शैना पना प्लूडां गया लें अपम बीटर्य गर्य गालोएगा मायनस कास पाइसे कर दो आप jest कःख fusion हम्ण इस जे इसलिए हमने 5 5 4 को भी एक्सलोड कर दिया तो आप ध्यान से करिए इस इंटर ओपन इंटरवल 5 5 4 से 5 5 4 में F-dash of X is less than 0 है और श्टिक लिए है डिक्रीजिंग है बास समझ मैं ठीक है इतना कॉपी करो फिर हम अब नेक्स इंटर विल्में चेक करते है तो नेक्स इंटर रिल्म चेक करते है चुटेंस फाइब फाइब फोर ऑबन इटरवल 5 5 4 2 5 लोस तो इसके बीच में कोई फॉइंट चूज करना पड़े है जहां आप यह चेक कर सको कि एक साइन कैसे करूंग तो है क्या साइन ऍवर थी पयफ्र जुना थी आपको मतलब है तो ऐसा थे फिए कि न यहां कहीं आता हुगा क्विए 0 यह हुआ नाइन डीन इनकि पाइब टू और यहां पर जबाब आओगे तो यहां क्या होगा आपको यहां क्या होगा आपको इसके बीच में आपको चेक करना है और यह तो इस पॉइंट पर अगर हम चेक करें सको तो अफ डैश आश ओफ हम चेक कर रहे हैं तुरी पाइब टू पर ठीट हो जाया क्या फंक्शन एब डैश आफ एक्स क्या आपका कॉस एकस लिगार रखना हम को थी पाइब टू ओके और माइनस साइं ठीपाइब टू अब सुनो ये तो हो गया जिरो क्योंने को साथ के और मिल्टिपल ओ प्रक्राइब को समझगों यह जो यह जो इसको ऐसे ब्रैकेट में रखता यह माइनस बाहर है ठीक है और साइन पाइप लिटा माइनस थीटा होता है किया है यह मैंने ऐसे कॉपी किया और माइनस मैनस ब्लस ही तो आपने क्या देखा आपने देखा आपका कैसा आ गया आपका एफ डायश ऑफ एक्स कैसा आ गया गया ग्रेटर देन जी रोग्या वनिक पॉज़टिव नुम्बर एक रिटर देन जीडू आगया कहां फॉर एकस belongs to for all x belongs to the open interval five five by four say five five by four say two point तक बास समय नहीं लेकिन अभी end point पे भी हम check करेंगे तब हम जवाब देंगे increasing तो अभी हम दिख रहा है इस्टो इंड पॉइंट पे भी check करेंगे ठीक है तो इतना पहले आप copy कर लिजे फिर हम end point पे check कर थेंगे कर थेंगे end point पे चेक करते हैं तो एक एक सब्वाल स्टू फाइब फाइब फॉर एक्स प्रपाइब फोर लेलिया विए आपने फाइब फाइब फ़ोर कमदल्लब तू तो तू तू टू तविव डिग्री उता बचल देहां से सुनियों और टू तू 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 त टीडिग्री और प्लस 45 लिग सकते हैं ठीक यानिक बनेटी अब क्या पाई और 45 आजब भाई भाई फोर इसको साल फ्रोल आपस फाइब फाइब फोर आएगा तो एफ दैश ओफ वाइब फाइब फाइब फार अगर निकालेंगे तो इसका क्या मतला होगा इसका मतला होग लिखते हैं ठीक है तो यहां हम आपको निकाल के दिखाते हैं कॉस्ट फाइब फॉर एंब लिए नास कॉस ओफ पाई प्लस फाइब फॉर हाव वह पाई प्लस थीटा कॉंसे कॉट इन में आएगा फर्ड गॉटेंट में और फॉर्ड पर इन में कॉस का रिजर्ट कैसा हो हो जाता है नेकर वोथ है। Riagal आपका क्या माइनस थाइन चेक करो यह आगे आक के पास क्या माइनस कॉस पाई पramble पर सीरओ इसकी वालू का आगी इस मील क्या आपका प्लस है पाइब फॉर और आपको तपताई सब्सक्राइब फॉर पाइब फॉर पे एफ डाइश ऑफ एक्स तो आपका जी दो हो गया ये लिस देन फीरो थोड़ी ना हुआ इसले हमने क्या किया इसले हमने इसको इसको ऑभी्ट कर दिया इसको ने एकोड़ कर दिया यहां ने open कर दिया अटू पाइप चक परएगे ठीक घटह करते cya को ऑन फॉर्ण दूथरा क्या हैं पी तो एक सिन उसे कोल्स तूप है पराइब प्रिश करेंगे तो हमारा थैडश ओप कितना हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा सीन खलना कोस प्लस पाइप सब्किर्स फॉट टरे लिए व्योיםैंस ङॉटला हूं जैता गई द tutto माइनास साइन पड़ सीथा माइनस एडी नेल्हाँ जाए जॉटा तो मैनस आगया के स्कूलत कर देहां होगी हुई ठीक है यह यह माइना ऐसे लगा रहा पासी सब्सक्राइब अनुटा है इक फटान अटिया घाला थे आप धिक आइसराइब कटना अगया तो अपने देखा गया कि एक ट्रेटर देन है किसा हमने आपको अलवागा इंटरills देखाए यह जिलिंड च chore guessing up की सी बूक में बच्छों आपको यह ऐसे मिलेगा कैसे मेल का यह r EU रिक्रेसिंग इन्क एंटर वेल कि दूंडऑ इंटर वेल क्या करेगा यह वाला है युदर TEMN ॉ Bree यूनियन ठीक है यूनियन फाइफ पाई भाई भाई फोर टू टू पाई तो इसको हम ऐसे भी आंसर दे सकते हैं दो अलग अलग जगा ना लिख के हम एक साथ भी लग सकते हैं और शुक्ली डिक्रीजिंग तो आपने देखी लिया कौन से इंट्रेवल में था अब बच्चे निए मैं कॉमेंट क्या करूं ठीक है कि उसके लिए आप किसको करना पड़ेगा साइन की हर एक वैलू के लिए सो नोगा सब्सक्ति कॉणिन पॉलिए। इसका मतलब ये function क्या साइश देंस ये function continuous function end point पे भी होगा कहा कहा 5x4 पे 5x4 पे ठीक है तो अगर ये के वाल आपको क्या बोलेगा के वल अगर आपको increasing बोलेगा तो हम इसको close कर देंगे और यहां वे वह मैं इसको close कर देंगे तो हम फिर increasing का जब जब जवाब देंगे तो यहां पर close करके union करके देंगे इसी तरीके से decreasing में हम दोनों को close कर देंगे कारन समझ में है यह भी continuous होता है पूरी real number line पर यह भी तो दोनों का सम्भी क्या होगा continuous यह हमने इसकी हरे वैलू के लिए continuous है यह जब हम increasing decreasing वाला जवाब देंगे तो close interval करके देंगे ठीक है तो यह खतम हुआ है यहां पर नेक्स वीडियो में हम इसी से कि ही अरियो में हमें को यह रहा है यह दो है